सो हेलो गाइस, आज का एपिसोड केविन की लाइफ का सबसे बड़ा एपिसोड है, जिसमें उसने एक बाप जैसे दोस्त को खोया, फिर उसका बदला लेने केविन वापस आया। एपिसोड के शुरू होते ही हम सबसे खतरनाक जेल इंसकिकॉन को देखते हैं, जहां पर कुछ रोबोट्स आकर एक कैदी को कैद से बाहर निकालते हैं, जिसका नाम ट्रंक था। उसके इसमें तीस दिन पूरे हो चुके थे। ट्रंक वापस अपने काम पर लग जाता है, जो कि माइनिंग का काम था। उसका दोस्त कहता है, तुम आ गए, तुम्हारे बिना यहाँ मन नहीं लग रहा था। ट्रंक उससे पूछता है, मेरे कैद होने के बाद यहाँ काफी कुछ बदल गया है, कोई नया कैदी कैद हुआ है क्या? विक्टर बताता है, हाँ। ट्रंक कहता है, उसके एक दो घूसे मारूंगा तो उसे पता चल ही जाएगा यहाँ का बॉस कौन है। विक्टर उसे बोलता है, मुझे नहीं लगता ऐसा करना ठीक होगा, वो नया कैदी वो रहा जो कि केविन था। फिर हम बेन और ग्वेन को देखते हैं। ग्वेन बता रही थी केविन को गायब हुए एक हफ्ता हो चुका है। बेन गुस्से से कहता है, वो गायब नहीं, हमें छोड़कर गया। ग्वेन कहती है, उसकी गलती नहीं है, उसने हमें बचाने के लिए अल्टीमेट्रिक्स को छुआ। बेन कहता है, पर उस सब का नतीजा तो उसे ही भुगतना पड़ रहा है। फिर हम बैरी को देखते हैं, जो बेन ग्वेन को बता रहा था एक एलियन आया और उसने अपना नाम केविन बताया। उसने कहा, तुमने मुझे आठ डॉलर देने हैं जो तुमने पाँच साल पहले लिए थे, फिर उसने मेरी ये हालत कर दी। ग्वेन बोलती है, हमें अफसोस है, तुम्हारे बिल्स हम भर देंगे। बेन बोलता है, वो पुराने हिसाब बराबर कर रहा है, बड़े हो या छोटे। फिर हम केविन को देखते हैं जो काफी गुस्से में था। पीछे से ट्रंक कह रहा था वो अपने को ज्यादा समझता है। फिर ट्रंक को खुजली होती है।
नाम है ट्रक, मैं यहाँ का दादा हूँ।
तो यहाँ क्यों खड़े हो? दादाजी को आराम करना चाहिए।
केविन दादाजी को सुला ही डालता है। ये देखकर रोबोट्स केविन को अपने साथ ले जाने वाले थे। तभी विक्टर आकर उन्हें बताता है, रुकिए, मैंने सब देखा, ट्रंक का पैर फिसल गया था, इसे छोड़िए, पहले आपको उसे हॉस्पिटल ले जाना चाहिए। वैसे भी वार्डन इतने अच्छे वर्कर को खोना नहीं चाहेंगे। जिससे रोबोट्स विक्टर की बात सुन लेते हैं। विक्टर बोलता है, कम से कम thanks तो बोल दो, तुम्हें एक दोस्त की जरूरत है। केविन कहता है, मुझे मदद की कोई ज़रूरत नहीं थी, वैसे भी दोस्त धोखेबाज होते हैं। फिर अपने काम पर चला जाता है। विक्टर कहता है, इसमें कोई जानी पहचानी बात लगती है। यहाँ बेन ग्वेन केविन के घर पर कुछ सुराग ढूंढ रहे थे और उन्हें सुराग मिल भी जाता है, जिसे बेन ने पहचान लिया था। यहाँ सभी एलियंस का लंच टाइम हो गया था, जहाँ विक्टर केविन के पास आकर बताता है, मैं तुम्हें जानता हूँ। केविन बोलता है, नामुमकिन, मैं यहाँ पर नया हूँ। विक्टर कहता है, तुम यहाँ पहले भी आए हो, कुछ साल पहले, तुम केविन लेविन हो। केविन उसे गुस्से से कहता है, मैं वो नहीं हूँ, और दोबारा बोला तो तुम्हारी हड्डी पसली एक कर दूंगा। विक्टर बताता है, घबराओ मत, मैं तुम्हारा दोस्त था, मुझे अफसोस है तुम दोबारा इस नर्क में आ पहुंचे।
केविन बताता है, मैं यहाँ जानबूझकर लौटा हूँ बदला लेने। यहाँ रोबोट्स मॉर्क को बता रहे थे, सर दूसरी तरफ से टेलीपोर्टर एक्टिव हो गए हैं। टेलीपोर्ट एक्टिव करने के बाद वहाँ बेन और ग्वेन टेलीपोर्ट होते हैं। बेन कहता है, हम लड़ने नहीं आए हैं। मॉर्क उन्हें बताता है, यहाँ का एक कायदा है, प्लम्बर्स यहाँ नहीं आ सकते, तुम कानून को तोड़ रहे हो। बेन बताता है, हम यहाँ प्लम्बर वाला काम करने नहीं आए हैं, तुम्हें वार्निंग देने आए हैं। कोई इस जेल में है जो तुम्हें मारना चाहता है। मॉर्क कहता है, इस जेल में सभी मुझे मारना चाहते हैं, मुझे कुछ नहीं होगा, यहाँ से निकल जाओ। ग्वेन कहती है, ये टेलीपोर्ट सिस्टम एक तरफा काम करता है, जानते हैं ना, यहाँ बस आ सकते हैं, जा नहीं सकते। हमें सामान लाने वाले अगले जहाज का वेट करना होगा, यानी कल तक। मॉर्क गुस्से से कहता है, ये बात तुम्हें मालूम थी, इन्हें क्वार्टर्स में ले जाओ, इनकी खातिरदारी करो। बेन उसे अभी भी चेतावनी देता है। मॉर्क अपने रोबो से कहता है, इन पर नजर रखना, मैं नहीं चाहता प्लम्बर्स को पता चले यहाँ क्या हो रहा है। इधर विक्टर पूछता है, अब तुम वैसे नहीं लगते जैसे पहले थे। फिर हम पुराने केविन को देखते हैं जो काफी ताकतवर था। पीछे से विक्टर और कॉरल कह रहे थे, ये गुस्सैल लगता है, समझ सकता हूँ। फिर केविन को कहता है, बहुत हुआ बच्चे, अब शांत हो जाओ। पर केविन उस पर भी अटैक करता है, पर कॉरल उसे ढेर कर देता है और अपना नाम बताकर बोलता है, जब तुम गुस्से पर कंट्रोल कर लो तब मुझे यहीं पर आकर मिलना। फिर यहाँ बेन माइनर और माइनिंग वाले औजार देकर पूछता है, इनका यहाँ क्या काम, यहाँ मजदूरी भी होती है? पर रोबो उन्हें उसकी कोई जानकारी नहीं देता। फिर उन्हें उनके सेल में छोड़ देता है जो पूरी तरह से लॉक था। यहाँ विक्टर बता रहा था, बहुत मनाने के बाद तुमने सुधरने का फैसला किया था। फिर से हम पीछे का सीन देखते हैं। केविन कॉरल से मदद मांगता है। कॉरल ने तुम्हें अपना शागिर्द बनाया, तुम्हारी मदद की, तुम्हें गुस्से पर कंट्रोल करना सिखाया। पर एक गार्ड था जिसे कॉरल से नफरत थी, उसे पसंद नहीं था कि वो मुजरिमों को सुधार रहा है। वो था मॉर्क। कॉरल की मदद से केविन ठीक होता जा रहा था, पर मॉर्क की नफरत बढ़ती जा रही थी। कॉरल ने तुम्हारी जिंदगी बदल दी। जब केविन सब कुछ सीख गया था, कॉरल केविन को कहता है, तुम्हें सिखाने जैसा कुछ नहीं रहा बच्चे, तुम्हें यहाँ से जाना चाहिए। केविन पूछता है, पर मैं यहाँ से निकलूंगा कैसे? कॉरल उसे बताता है, मैंने निकलने का रास्ता बना लिया है। फिर तभी मॉर्क ने अपनी चाल चली, उसने मैदान में लड़ाई शुरू कर दी। कॉरल और केविन अपनी बनाई सुरंग से भाग रहे थे। तभी कॉरल के सामने मॉर्क आया। मुझे पहले से ही सुरंग के बारे में पता था मॉर्क उस पर गन तान देता है, पर क्वारल झपटकर केविन को भागने को कहता है। केविन कह रहा था मैं डरपोक था, मैं भाग गया। फिर मॉर्क ने क्वारल को गोली मार दी। मॉर्क के ब्लास्टर की आवाज़ जिंदगी भर मेरे कानों में गूंजती रहेगी। क्वारल चला गया, पर वो दरिंदा मॉर्क अभी भी जिंदा है। विक्टर बताता है वो अब इस जेल का वार्डन है। उसने पुराने सिपाही हटाकर उनकी जगह रोबोट्स रख दिए हैं। फिर उसने सभी को ये चमकीली नीली मिट्टी खोदने में लगा दिया। केविन बोलता है उसे उसके किए की सजा मैं देकर रहूंगा। फिर हम चिल कर रहे बेन को देखते हैं, जहां डोर खोलने के लिए ग्वेन मेहनत कर रही थी, पर बेन गूप में बदलकर बाहर जाकर बाहर से डोर को खोल देता है। फिर दोनों केविन को ढूंढने निकल जाते हैं। ग्वेन कहती है इस जेल में माइनिंग क्यों कर रहे हैं, यहाँ है क्या? फिर दोनों माइनिंग वाली गुफा के अंदर जाते हैं। मॉर्क यहाँ पर कुछ तो कर रहा है, पर ये राज उसका ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा। फिर पीछे मॉर्क आ जाता है, तुमने मेरी वार्निंग नज़रअंदाज कर दी, इसकी सज़ा भुगतनी पड़ेगी। बोट्स को इन्हें जल्दी से ख़त्म कर दो कहकर चला जाता है। बोट्स उन पर फायरिंग करने लगते हैं, जिससे ग्वेन आगे वाले बोट्स को ठिकाने लगा देती है और दोनों पीछे भागते हैं, पर रोबोट्स फिर से उठकर उनके पीछे पड़ जाते हैं। आगे रास्ता भी ख़त्म था। फिर बेन ह्यूमंगासौर में बदलकर उन्हें फोड़ता है और ग्वेन उन्हें ऊपर मारती है, जिससे नीला धुआं उड़ता है, जिसे बेन सूंघ लेता है। फिर बेन को नशा होने लगता है। उसे ग्वेन भी एक मॉन्स्टर दिखाई दे रही थी, जिस पर वो हमला करने लगता है। ग्वेन उससे बचकर चिल्ला रही थी, ये क्या कर रहे हो, ये मैं हूँ। लेकिन बेन को वो मॉन्स्टर ही दिख रही थी। बताओ मेरी बहन कहाँ है? ग्वेन कहती है बेन मैं यहीं हूँ, तुम्हें कुछ तो हो गया है। फिर एक जोर का चांटा मारती है, जिससे बेन जग जाता है और वो ग्वेन को पहचानने लगता है। बेन नॉर्मल होकर बताता है मुझे लगा तुम मॉन्स्टर हो, उस नीले धुएं को निगलकर मुझे वहम से होने लगे थे। ग्वेन बताती है मैं समझ गई, ये चीज़ ड्रग है और मॉर्क इसकी सप्लाई कर रहा है, उसे पकड़ना होगा केविन से पहले। इधर केविन मॉर्क के पास ही बढ़ रहा था। विक्टर उसे समझा भी रहा था ऐसा करके तुम क्वारल की सिखाई अच्छाई खत्म कर दोगे। केविन क्वारल का मेरे ऊपर कर्ज है, वो खूनी आज़ाद नहीं घूम सकता। कहते ही मॉर्क उसे दिख जाता है, मैं इसे मार डालूंगा। मॉर्क बोलता है क्या कह रहे हो यार, तुम्हें पछताना पड़ेगा। केविन गुस्से से कहता है तुमने मेरे दोस्त का कत्ल किया ताकि तुम चंद पैसे कमा सको, मैं तुम्हें मसल दूंगा। मॉर्क बताता है तुम्हें क्या लगा मैं ऐसे ही तुम जैसे खतरनाक मुजरिमों के बीच घूमता रहूंगा। तुम्हारे गले में ये पट्टी यूं ही नहीं बांधी है। बटन दबाते ही उनके गले में लगी पट्टी से उनको करंट लगने लगता है, जिसमें लगी सोनिक रेज उन्हें मार रही थी।
बेन सोनिक सुनकर एको एको में बदलकर जोर से चिल्लाकर उन सब के पट्टों को तोड़कर उन्हें बचा लेता है। सभी एलियंस उठकर उन रोबोट्स को पेलते हैं। केविन भी पट्टा हटाकर मॉर्क को मारने ही वाला था, तभी ग्वेन केविन को रोककर गिड़गिड़ाती है, प्लीज ऐसा मत करो। लेकिन केविन नहीं रुकता, जिससे बेन आर्मंड्रिलो में बदलकर दोनों धक्का देकर नीचे गिरते हैं। इतने में मॉर्क भाग रहा था। केविन उसका पीछा करता है, जिसकी टांग बेन पकड़ता है। केविन बेन पर गुस्सा हो जाता है और उसको पंच मारता है, जिससे वो खदान तबाह हो जाती है। पर बेन और केविन बच गए थे। केविन मॉर्क के पीछे चला गया था। मॉर्क लिफ्ट से जाने की कोशिश करता है, जहां से केविन बाहर निकलता है। मॉर्क अपनी जिंदगी की भीख मांग रहा था, तुम्हें जो चाहिए ले लो। केविन अच्छा मुझे क्वारल लौटा दो कहकर उसे सीधा लिफ्ट पर मारकर तार काट देता है, जिससे अब तो मॉर्क गया। पर नीचे बेन ग्वेन ऊपर देखते हैं, मॉर्क लिफ्ट से तेजी से नीचे आ रहा है। ग्वेन अपने मैजिक से लिफ्ट को रोक देती है। बेन कहता है आप खुद आ गए, कितना मजा आएगा जब आप प्लम्बर्स के सामने अपनी सफाई पेश करेंगे। बेन ग्वेन उसे हथकड़ियां बांधकर ऊपर लाते हैं। विक्टर बताता है केविन चला गया, उसे लगा यह जालिम मॉर्क खत्म हो गया। ग्वेन पूछती है आप क्यों नहीं गए? विक्टर बताता है मेरी सजा अभी भी पूरी नहीं हुई है। बेन कहता है जाने दो उन एलियंस को, वो यहाँ से तो निकल गए पर नलवॉइड में फंस गए, उनके लिए इतनी सजा काफ़ी है। देखा ग्वेन तुमने, केविन की ताकत कितनी बढ़ गई है, हमें कुछ तो करना होगा। इसी के साथ ये एपिसोड एंड हो जाता है। आपको क्या लगता है इस जालिम मॉर्क को बचना चाहिए था या फिर मरना? इसने केविन के बाप जैसे क्वेरल को जो मारा था। कमेंट में बताना मत भूलना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye, thanks for watching.